इंदुस्तान के सौ में हर चौद्वा नागरिक इनके बीट से आता है लेकिन सत्ता में इनकी साजिदारी शुरू से ही बेहत कमजोर होती रही है और अक्सर चुनाव इनकी नाम पर ठूवी करण की चपेट में आ जाता है अब गाजीपुर सीट को ही ले लीजिए मुसल्मानों की अबादी भले ही चुनाव की दिशा में बदल देने का दम रखती हो लेकिन सडक से संसत्त के उस हिसाब से पहुँचने ही पाते देश की आबादी में भले ही मुसल्मानों की हिस्सेदारी 14 फीसदी है लेकिन संसत्त में इनकी संख्या उस अनुपाद में काफी कम रही है 1952 में 21 संसत्त चुनकर आये यानि 2.8 फीसदी 1957 में 24 संसत्त यानि 4.4 फीसदी 1962 में 23 यानि 4.2 फीसदी 1967 में 39 यानी 5.3 फीस अदी 1981 में 30 यानी 5.5 फीस अदी 1987 में 34 यानी 6.2 फीस अदी 1989 में 49 यानी 9 फीस अदी 1984 में 46 यानी 8.8 फीस अदी 1989 में 33 यानी 6 फीस अदी 1991 में 28 यानी 5.1 फीस अदी 1996 में 28 यानी 5.1 फीस अदी 1998 में 29 यानि 5.3 फीस दी 1999 में 32 यानि 5.8 फीस दी 2004 में 36 यानि 6.6 फीस दी 2009 में 30 यानि 5.5 फीस दी और 2014 में 23 यानि 4.2 फीस दी पिछले लोकसभा में तो उत्तरप्रदेश स्तमेद 22 साज्जियों से एक भी मुसलिम सांसत चुनकर नहीं जा पाया जबकि सबसे ज़ादा आठ मुसलिम सांसत पश्यम बंगाल से चीते अब की बार भी पश्यम बंगाल में चुनाव हिंदू मुसल्मान की धरातल पर खड़ा हो गया है दीदी इतनी बौखला गई है कब उने बगवान की बादगरना भी खटक रहा है हाला तो यह है कि जैस्री राम कहने वालों को दीदी गिरपतार करवा कर जैल बेज रही है बीजेपी के बरकश खड़ी राष्ट्रिय पाटी कॉंग्रस बें नरम हिंदूत्तु की पिछ पर शुनावी खेल खेल रही है आलम यह है कि बीजेपी ने आठ मुसलिम उम्मिदवारों को उतारा है तो कॉंग्रस ने 35 उत्तर प्रदेश में एस्पी बीएस्पी ने दस तो पश्यम मंगाल में टीमसी ने साथ मुसलिम उम्मिदवार उत्तर प्रदेश में एस्पी बीएस्पी गटबंदन को भरूसा है कि अब के बार मुसलिम उटों में विभाजन ना तो हुआ होगा ना होगा बीजेपी के दिगज नेताओं के चुनावी तेवर भी बता गए कि टिकेट भले कम मिले लेकिन मुसलिम वोटों की एहमियत कम नहीं है यह एलेक्शन तो मैं पार्क कर चुके हूँ अब आपको मेरी जरूरत पड़ेगे और उस रिजल्ट में सौ वोट लिकलेंगे और या पचास वोट लिकलेंगे तो उसके बाद जब आप काम के लिए आएंगे तो वही होगा मेरे साथ समझ का आपको जमूरियत पुतर जे हुकूमत है जिसमें बंदों को गिना करते हैं गिंती तो मुसल्मानों की भी होती है लेकिन सवाल है कि वो किस गिंती में है झाल